आपको 40 लाख पर एनम का पैकेज चाहिए तो ऑफ कोर्स अगर ड्रीम हाई है तो आपकी मेहनत भी उससे ऊपर होनी चाहिए, आपकी नॉलेज, आपकी स्किल सेट भी उसके ऊपर होनी चाहिए। एक सिंपल सी बात है, देखो यार, कोई भी आपको पैसा देगा तो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए देगा। अगर प्रॉब्लम यूनिक है और आप सॉल्व कर सकते हो यूनिक प्रॉब्लम को तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। It's all simple. तो एडोबी है, ऐसे बहुत सारी बड़ी कंपनीज हैं जो बहुत टफ कोडिंग इंटरव्यूज़ और राउंड्स लेते हैं। तो इनके इंटरव्यूज़ में जो क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चन को आप कैसे इंप्लीमेंट करेंगे वो आपको यहाँ कॉम्पिटिटिव कोडिंग में पढ़ने को मिलेगा। अलग-अलग वेबसाइट्स हैं ढेर सारी जिनके नाम मैं यहाँ लेके आया हूँ। इन सारी वेबसाइट्स पे आपको क्या मिलेगा, प्रीवियसली जो इंटरव्यू हो चुके हैं उनके question. Hey everyone, my name is Vishwadeep और आपका स्वागत करता हूं pw चैनल पे। आज के इस सेशन में मैं बात करने वाला हूं कुछ ऐसी स्किल सेट्स के बारे में, अगर वो स्किल सेट आपके पास होती है तो आप आसानी से 40 प्लस लाख का पैकेज उठा सकते हैं। ऑफ कोर्स, बट उसके लिए वो क्या स्किल सेट है, कैसे उन स्किल सेट को अचीव किया जाएगा, क्या सिस्टमेटिक अप्रोच होगी कि पहले ये पढ़ें, वो पढ़ें, वो पढ़ें, just because there are many things. इतनी सारी चीजों में किस लेवल तक हमें जाना है, किस चीज को पढ़ना है, किसको छोड़ना है और उन सारी चीज़ों को करने में कितना टाइम लगता है, उन सारी छोटी से छोटी डिटेल के बारे में मैं यहाँ पे बात करने वाला हूं। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं इस सेशन की। सबसे पहले जो मैं बात करने वाला हूं वो ये है कि अगर आप ऑलरेडी किसी लेवल पर हैं, आपको कोडिंग पता है, आपको प्रोग्रामिंग बहुत अच्छे से आती है, आप कॉम्पिटिटिव कोडिंग कर रहे हो, डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम आप पढ़ चुके हो, अच्छे से इंप्लीमेंट कर चुके हो, what ever it is, but फिर भी आपको यहां पे एक चीज जो करनी पड़ेगी वो ये है कि आप फ्रेश से फिर से स्टार्ट करो। थोड़ा टाइम लो अपने आप को उस मूड में लाने का जिस मूड में आप प्रैक्टिस करें कोडिंग की। देखिए एक सिंपल सी बात है, टेक जॉब में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, और वो आप प्रॉब्लम जितनी भी सॉल्व करोगे टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में वो प्रॉब्लम होंगी कोड लिखने के बाद ही सॉल्व होंगी। तो आपको प्रोग्रामिंग तो आनी ही आनी चाहिए। सर कौन सी लैंग्वेज सीखे? आप लैंग्वेज का टेंशन छोड़ दो, कोई भी एक लैंग्वेज सिलेक्ट करो, C, C plus plus, Java, Python, C plus plus, Java, Python, तीनों में से कोई एक सिलेक्ट कर लो। Majority of the student C plus plus, Java select करते हैं, दोनों में से कोई एक। पर आप कोई भी एक लैंग्वेज सिलेक्ट करो और फिर उसमें एकदम बेसिक वाले कोड लिखना शुरू करो। उससे फायदा क्या होगा? पहला फायदा है कि आपको ना कोड लिखने की आदत होगी। कोड चला के जो छोटी-छोटी एरर्स या प्रॉब्लम्स आप हो, देखोगे कि कहीं सेमीकॉलन लगा नहीं लगाया, लॉजिकली कहीं मिस्टेक कर दी if else के बाद या लूप में, ऐसे जो छोटे-छोटे छोटे-छोटे इश्यूज हैं वो आप आइडेंटिफाई करके और उसमें आप प्रैक्टिस करके महारत हासिल कर लोगे कि अब ऐसी इश्यूज ना आए और छोटी-छोटी चीज़ें कि लूप कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, कितने इटरेशंस चलने हैं लूप में, इफ एल्स कैसे लगाना है, फंक्शन को कैसे कॉल करना है, और ये सारी चीज़ें आपके लिए नॉर्मल हैंड्स ऑन हो जाए, आपके लिए एकदम रेगुलर हो जाए, बहुत प्रैक्टिस में आ जाए। तो आप उसके लिए शुरुआत करिए फ्रेश से, जीरो से, और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से स्टार्ट करेंगे। फिर आपके पास टोटल जो सीखने की चीजें हैं वो ये सारी हैं। देखो ये मैं बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ इसलिए लिख के लाया हूं क्योंकि आपको मैं चाहता था कि एक बहुत सिस्टमेटिक और बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे में, स्ट्रक्चर्ड वे में आपको बताऊं कि क्या-क्या अलग-अलग आपको करना है। ऑफ कोर्स आपका ड्रीम बड़ा हाई है, आपको 40 लाख पर एनम का पैकेज चाहिए, तो ऑफ कोर्स अगर ड्रीम हाई है तो आपकी मेहनत भी उससे ऊपर होनी चाहिए, आपकी नॉलेज, आपकी स्किल सेट भी उसके ऊपर होनी चाहिए। एक सिंपल सी बात है, देखो यार, कोई भी आपको पैसा देगा तो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए देगा। अगर प्रॉब्लम यूनिक है और आप सॉल्व कर सकते हो यूनिक प्रॉब्लम को, तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। It's all simple. तो कोई भी यूनिक प्रॉब्लम आए, हमारे नॉलेज डोमेन में आए, इसके लिए आपको बहुत कुछ जानना ज़रूरी है पहले से। तो एक तो सबसे पहले लैंग्वेजेस के बारे में बात करेंगे कि पहले आपको लैंग्वेजेस पता होनी चाहिए, फिर डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम, फिर कुछ projects, competitive programming, core courses जो आपको पता होने चाहिए कुछ कंप्यूटर साइंस के, ताकि आप जब भी काम करें आपके इंटरव्यूज में या फिर बाद में जब इंप्लीमेंटेशन में जाएं तो वहां उनका बहुत यूज होगा। आपको बेसिकली डेटा स्ट्रक्चर के अलावा DBMS, operating system, computer organisation, computer networking, ये सब पता होना चाहिए। सिस्टम डिजाइन आपको पता होनी चाहिए कि अगर कोई स्क्रैच से कोड लिखोगे, कोई नया प्रोजेक्ट बनाओगे तो उसका सिस्टम का डिजाइन कैसा बनेगा, आर्किटेक्चरल डिजाइन कैसा बनेगा वो। फिर कुछ अदर स्किल्स हैं और मिसलिनियस स्टफ्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। सबसे पहले मैं लैंग्वेजेस की बात कर रहा था, अगेन मैं बता दूं कि सी, सी प्लस प्लस में से कोई एक, सी प्लस प्लस अगर आप चूज कर सकते हैं क्योंकि उसमें ऊप्स के कंसेप्ट इंप्लीमेंट होते हैं क्लास और ऑब्जेक्ट के, तो वो, या जावा या पाइथन। बेसिक वाले प्रोग्राम से स्टार्ट करो। अगर आपके पास कोडिंग का ठीक-ठाक बेसिक प्रैक्टिस का हैंड्स ऑन है तो आप इनको 10 से 15 डेज में आसानी से कवर कर सकते हैं। तो अगर आप 10 से 15 डेज यहां पे स्पेंड करेंगे तो 10 से 15 डेज में आप बेसिक वाले कोड्स जो हैं आसानी से कर पाएंगे। और ये मैं तब बता रहा हूं जब या तो गेट की प्रिपरेशन के साथ में या बिना उसके साथ कॉलेज के साथ में भी आप इन चीज़ों को करने वाले हैं। ऑफ कोर्स क्योंकि placement चाहिए, कॉलेज तो होगा ही आपके पास कहीं ना कहीं, राइट। तो कॉलेज के साथ में और दूसरी एक्टिविटी के साथ में आप 10 to 15 days one, one two hour per day अगर लगाएंगे तो बेसिक वाले प्रोग्राम्स का आपका हैंड्स ऑन हो जाएगा। कुछ लिंक मैंने यहाँ लिखी हुई है बिगिनर्स के लिए, स्टार्टिंग वाले जो प्रोग्राम होते हैं ना, जैसे कि फिबोनाची सीरीज प्रिंट कराना है, कुछ special you know pattern print कराना है, है ना, इवन ऑड फाइंड आउट करना है, कोई नंबर प्राइम है या नहीं ये पता करना है, गिवन फाइव नंबर्स का एवरेज और सम प्रिंट कराना है, और ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे प्रोग्राम्स हैं जो आप लिख के और प्रैक्टिस करेंगे। फिर आता है डेटा स्ट्रक्चर का implementation, data structure and algorithms का इंप्लीमेंटेशन, ठीक है। तो यहाँ पे एल्गोरिदम्स भी लिखना पड़ेगा मुझे। डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम का इंप्लीमेंटेशन क्या कहता है कि आप बेसिक डेटा स्ट्रक्चर जो अपनी इंजीनियरिंग कॉलेज के साथ पढ़ते हो, अगर आप गेट का प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये तो बहुत सही चीज़ है आपके लिए, क्योंकि ये आप थियोरेटिकली बहुत डिटेल में वैसे ही पढ़ लेते हो, इनका सूडो कोड इंप्लीमेंटेशन आप वैसे ही पढ़ लेते हो, उसे सिर्फ प्रोग्राम लिख के और प्रैक्टिस करना है, दैट्स इट. नहीं भी करते हो तो गेट प्रिपरेशन के लिए आपके पास ढेर सारे ऐसे कोर्सेस हैं जो डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम आपको पढ़ाते हैं यूट्यूब पे भी और पेड क्लासेस में भी, वहाँ से आप सीख सकते हैं थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल आप खुद से भी सीख सकते हैं। अगर आप हमारा स्पेशल गेट प्लस placement का बैच ज्वाइन करते हैं पेड क्लासेस में, तो वहाँ तो आपको दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, इंप्लीमेंटेशन भी मिल जाएगा और data structure algorithm for GATE separately मिल जाएगा, तो दोनों मिल जाएंगे। अब इसमें करना क्या है, आप ना जो भी डेटा स्ट्रक्चर पढ़ते हो उन डेटा स्ट्रक्चर को इंप्लीमेंट करो, उन डेटा स्ट्रक्चर पे जो भी प्रॉब्लम्स आप सॉल्व करते हो बेसिक वाली, वो सारी की सारी प्रॉब्लम का कोड लिख दो, प्रोग्राम लिख दो। एरे, एरे जैसे कि एरे है तो इसमें सॉर्टिंग, सर्चिंग, इंसर्शन, डिलीशन, ठीक है, एरे की कॉपी बनाना and many other such kind of problems are there. बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, मिनिमम फाइंड करना, मैक्सिमम फाइंड करना, मिनिमम मैक्सिमम दोनों फाइंड आउट करना, बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं। फिर आता है लिंक लिस्ट, लिंक लिस्ट में इंसर्शन, डिलीशन, सर्चिंग, सॉर्टिंग और भी ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो आप सीखेंगे, ठीक है। फिर आता है हमारे पास स्टैक, क्यू, इनमें भी बहुत सारी अलग-अलग जो इम्प्लीमेंटेशन क्वेश्चंस आते हैं वो आप वहां से सॉल्व कर सकते हैं। ट्री आता है, one of the biggest data structure का चैप्टर जहां से ढेरों क्वेश्चन बनते हैं, और ये इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि काफी सारे इंटरव्यूज में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ट्रैवर्सल ट्री का जो है वो और रिकर्शन जो है वो, वहां से थाउजेंड्स ऑफ टाइप के ट्री के प्रॉब्लम्स जो हैं निकल सकते हैं। उन दो चार प्रॉब्लम्स को आप अगर समझेंगे तो बची हुई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप खुद से भी इंप्लीमेंट आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि आपको लगेगा कि ऑलमोस्ट सारी की सारी प्रॉब्लम्स जो ट्री की हैं वो रिकर्शन की हेल्प से आप आसानी से लिख पाएंगे, और ट्रैवर्सल टाइप की ही एल्गोरिदम हर जगह लगानी पड़ेगी। तो एक बार आपने थोड़ा प्रैक्टिस कर लिया, ये बहुत आसान बन जाएगा। फिर आता है ग्राफ। ग्राफ में सर्चिंग टेक्निक्स होती हैं, ट्रैवर्सल टेक्निक जिन्हें हम कहते हैं, breadth first search and depth first search. Graph में शॉर्टेस्ट पाथ की भी एल्गोरिदम्स आती हैं, फिर मिनिमम स्पैनिंग ट्री की एल्गोरिदम्स आती हैं, वो आप यहाँ से निकाल सकते हैं। फिर आता है एल्गोरिदम्स। तो एल्गोरिदम्स में रिकर्शन, Back tracking, greedy algorithms, dynamic approach, divide and conquer, फिर सॉर्टिंग एटसेट्रा की अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम्स, ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स जो हैं आपको सीखनी होंगी। अब देखो ये जो डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम का इंप्लीमेंटेशन है ये टाइम लेगा, इसको कम से कम आपको तीन से पाँच महीने लगाने पड़ेंगे, तब जाके आप इसको थोड़ा अच्छे लेवल पर सीख पाएंगे। अगर आप ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सकते हैं तो जल्दी भी फिनिश कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा कम टाइम मिलता है पर डे, या आपको हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने में थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम लगता है तो आप पाँच महीने लग, लगा सकते हैं। तो आप फाइव मंथ्स तक लगभग डी एस एंड ए को ठीक से ख़त्म करिए। अब देखो बच्चा एक्चुअली होता क्या है ना, एक्टिव होता है तब जब placement आने वाले होते हैं एक दो महीने पहले। अब एक दो महीने में आप पूरे एक साल की दो साल की मेहनत को समराइज करना चाहते हैं तो चीज़ें छूटेंगी। ऑफकोर्स आप दो महीने में वो चीज़ नहीं सीख सकते, उतनी महारत उतनी एक्सपर्टीज नहीं बना सकते जितना आप एक साल में बनाएंगे। तो ये आपको थोड़ा सा मिसकंसेप्शन जो आपका या परसेप्शन जो है आपका वो चेंज करना पड़ेगा कि भाई साहब टाइम लगता है, बड़ा पैकेज चाहिए तो लंबी मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके आपको ज़्यादा पैकेज मिलेगा। और ये लंबी मेहनत अगर करनी है अभी से शुरू कर दो। placement अगर दो साल एक साल के बाद भी है और आपका टारगेट सिर्फ placement का है, शुरू कर दो अभी से, ताकि आप एक साल में उस लेवल पर पहुंच जाओ हर एक फील्ड में कि आपको कोई प्रोजेक्ट दे, आपको कोई स्किल सेट पूछे, आपको कोई डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम का प्रॉब्लम सॉल्व करने को दे, आप हर चीज में बोलोगे हाँ सर ये तो मुझे आता है। तो रही बात ये डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम की, कम से कम तीन से पांच महीने तो आपको इसको देने ही पड़ेंगे। फिर आती है प्रोजेक्ट्स की बारी। आपने डीएसए सीख लिया, ठीक है, फिर आपको अब थोड़े से प्रोजेक्ट्स भी बनाने पड़ेंगे। आपने प्रोग्रामिंग सीखी है, इन प्रोग्रामिंग्स को डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम के इंप्लीमेंटेशन के अलावा आप दूसरे प्रोजेक्ट्स में भी इस्तेमाल करेंगे। इनका एडवांस्ड वर्जन आप सीखेंगे, एडवांस जावा है, एडवांस पाइथन है। पाइथन की अलग अलग लाइब्रेरीज होती हैं for different different purpose, like machine learning के लिए अलग होती हैं, डीप लर्निंग के लिए अलग होती हैं, एंड सो ऑन। तो आप प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, आप ऐप डेवलपमेंट सीख सकते हैं एंड्रॉयड में, आईओएस में, आप मशीन लर्निंग के अलग-अलग प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। इसके लिए आप केगल नाम की एक, अ, you know, community है वो ज्वाइन कर सकते हैं। पाइथन का खुद का अपना एक बहुत बड़ा कम्युनिटी है वो ज्वाइन कर सकते हैं। There are many places, many many places. आप इंटरनेट पे ढूंढेंगे आपको एमएल के हज़ारों प्रॉब्लम्स मिलेंगी। फिर आता है वेब डेवलपमेंट। ये तो मस्ट है किसी भी पर्सन के लिए जो कि सॉफ्टवेयर में जॉब करना चाहता है, उसको वेब डेवलपमेंट तो आना ही आना चाहिए, क्योंकि बॉस हर चीज़ तो अब वेब के थ्रू होती है। आप अपना कंपाइलर भी अपने कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल नहीं करते हो आजकल, कंपाइलर भी आप ऑनलाइन ही चलाते हो वेब ब्राउजर के थ्रू। तो कोई भी सॉफ्टवेयर हो उसको इंटरनेट कनेक्शन तो चाहिए ही चाहिए। और अगर कोई भी सॉफ्टवेयर है जिसको इंटरनेट कनेक्शन चाहिए या वेब बेस्ड है वो, तो वेब डेवलपमेंट आपको करना ही आना चाहिए। हर चीज़ को अब आपको वेब के थ्रू ही, वेब एप्लीकेशन के थ्रू ही बनाना है। तो ये तो एक मस्ट हैव स्किल है जो आपको आनी चाहिए। तो कुछ अच्छे बेसिक वाले प्रोजेक्ट्स बना लो, एक वेबसाइट बना दो जिसमें अलग-अलग पेजेस हों, अलग-अलग उनकी फंक्शनैलिटीज़ हों। फिर आप कुछ प्रोजेक्ट्स एमएल के और मशीन लर्निंग के प्लस मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट के भी कर सकते हैं, ताकि आपके पोर्टफोलियो को थोड़ा सा एक एड ऑन मिले कि हाँ भैया सिर्फ डीएसए की कोडिंग नहीं, आपको प्रोजेक्ट्स बनाना भी आते हैं, आपको दूसरा एस्पेक्ट ऑफ कोडिंग या प्रोग्रामिंग भी आती है। फिर आता है आपका next competitive coding. Competitive coding क्या है सर? ये डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम में जो आपने सीखा है उसी को एक स्टेप नेक्स्ट लेके जाना है, जहां पे जो आपने बेसिक वाले कोड लिखे हैं इन डेटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिदम्स के, उनके एक एडवांस्ड वर्जन ऑफ प्रॉब्लम्स पूछी जाती हैं मीडियम से लेके टफ लेवल की, जो कि कुछ कॉम्पिटिशन्स होती हैं अलग-अलग वेबसाइट्स की, प्लस बड़ी-बड़ी कंपनीज के इंटरव्यूज में जो टफ टफ क्वेश्चंस आते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनीज लाइक फेसबुक है, माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है, एडोबी है, ऐसे बहुत सारी बड़ी कंपनीज हैं जो बहुत टफ कोडिंग इंटरव्यूज़ और राउंड्स लेते हैं। तो इनके इंटरव्यूज़ में जो क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चन को आप कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे वो आपको यहाँ कॉम्पिटिटिव कोडिंग में पढ़ने को मिलेगा। अलग-अलग वेबसाइट्स हैं ढेर सारी जिनके नाम मैं यहाँ लेके आया हूँ। इन सारी वेबसाइट्स पे आपको क्या मिलेगा, प्रीवियसली जो इंटरव्यू हो चुके हैं उनके क्वेश्चन। तो बहुत सारे अलग-अलग एम्प्लॉयज़, चाहे वो फ्रेशर हों या वो एक्सपीरियंस्ड हों, कुछ जॉब पाने के लिए जब इंटरव्यू देते हैं उनसे कभी कोडिंग के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो अपने कोडिंग क्वेश्चंस को इन वेबसाइट्स पे शेयर कर देते हैं। बस आप इन वेबसाइट से उन क्वेश्चन को उठाओ और देखो कि किस टाइप का ट्रेंड चल रहा है आजकल प्रॉब्लम्स का, जिस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं अच्छे-अच्छे इंटरव्यूज में। बस आप देखो, उनको सॉल्व करो। आपने डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम तो पढ़ा ही है, easy then medium then hard level की प्रॉब्लम आप सॉल्व करते करते ये कॉम्पिटिटिव कोडिंग पढ़ सकते हो। इससे दो फायदे होंगे। कॉम्पिटिटिव कोडिंग करने से दो फायदे क्या हैं? एक, जो अगर कॉम्पिटिशन में आप पार्टिसिपेट करोगे वहां अगर जीत गए तो हाईलाइट हो जाओगे, आपकी रैंकिंग बढ़ेगी, आपका पोर्टफोलियो हैवी होता जाएगा। दूसरा, हो सकता है उन कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग में अच्छी रैंक आने की वजह से आपको कहीं जॉब ऑफर भी डायरेक्टली मिल जाए। कंफर्म नहीं है, बट बहुत सारी कंपनीज अपने ऐसे, अ, राउंड्स और ऐसे कोडिंग के कॉम्पिटिशन्स कराती रहती हैं ताकि उसमें जो जीते हैं, विनर होते हैं, उन्हें जॉब ऑफर की जा सके। तो यहाँ से एक वो भी आपको फ़ायदा हो जाएगा कि इंटरव्यू में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, प्रैक्टिस हो जाएगी। अब बात करते हैं कोर कोर्सेज की। कोर कोर्स का नॉलेज होना तो ज़रूरी ही है, क्योंकि आप जब भी कभी कोई अंडरलाइन प्रोजेक्ट बनाएंगे किसी भी कंपनी के लिए तो वो प्रोजेक्ट में कहीं ना कहीं कंप्यूटर सिस्टम की वर्किंग इन्वॉल्व होगी। अगर कंप्यूटर सिस्टम काम करता है तो आपको COA का नॉलेज पता होना चाहिए, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चर का, कि कंप्यूटर कैसे डिज़ाइन हुआ है और कैसे वो काम करता है एक्चुअली, ताकि आपका सॉफ्टवेयर को आप ऑप्टिमाइज़ कर पाओ और सही तरीके से इस्तेमाल करने के लिए डिप्लॉय मतलब इंप्लीमेंट कर पाओ जहां वो यूज़ होना है वहां पे।
दूसरी चीज, आपको ऑपरेटिंग सिस्टम पता होना चाहिए, क्योंकि बिना ओएस के तो सिस्टम काम ही नहीं करता है, तो ओएस पता होगा तभी तो मजा आएगा। फिर आपको ऊप्स के कंसेप्ट पता होने चाहिए, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों सर? क्योंकि बिना ऊप्स के आजकल हार्डली कोई कोड लिखे जाते हैं, तो आपको लगभग हर जगह इंप्लीमेंटेशन में आप देखेंगे तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ही यूज़ होती है। इंटरव्यू में भी इसके अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर कंप्यूटर नेटवर्किंग पता होनी चाहिए, क्योंकि अगेन सब कुछ तो नेटवर्क के थ्रू है। देखो आप मेरा लेक्चर भी अभी देख रहे हो, ये सेशन भी सुन पा रहे हो, तो ये कंप्यूटर नेटवर्क के थ्रू ही हो रहा है। तो आपके हर एक सॉफ्टवेयर जो आप वेब बेस्ड बनाते हो, वेबसाइट डेवलपमेंट प्लस नेटवर्किंग का ही तो काम है। और ये नेटवर्किंग अगर आपको थ्योरेटिकली नहीं पता है कि ये बैकग्राउंड में काम क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, तो डेफिनेटली आप कहीं ना कहीं लैक करोगे कंपैरेटिव टू अदर्स। फिर आता है कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड डीबीएमएस। डीबीएमएस क्यों ज़रूरी है? देखो यार, कहीं भी डेटा की बात आती है, डेटा को स्टोर करोगे, डेटा को स्टोर कहाँ करोगे? डेटाबेस में। अगर आप डेटाबेस में स्टोर करते हो, वहाँ से रिट्रीव करके उस पर काम करना है, तो मशीन लर्निंग में काम करना है तो डीबीएमएस आना चाहिए, क्योंकि मशीन लर्निंग में एल्गोरिथम लगाने के पहले आपको डेटा चाहिए, डेटा मिलेगा डीबीएमएस से। ऐसे ही आपको बहुत सारे अलग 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 एप्लीकेशंस में डेटा जब जरूरत पड़ती है स्टोर करने की या फेच करने की, आपको डीबीएमएस तो आना ही आना चाहिए। डीबीएमएस की क्वेरीज, स्कीमाज, अलग अलग जो स्टोरेज स्कीमाज बनते हैं वो आपको पता होना चाहिए। फिर आता है सिस्टम डिजाइन। अब ये क्यों जरूरी है? देखो यार, आप हमेशा लोअर लेवल पे तो रहोगे नहीं कि आप गए और आप बस बता दो, कोई भी आपको बताएगा कि ये वाला टाइप का प्रॉब्लम है, इसको कोड करके सॉल्व करना है, आप कोडिंग कर दोगे और काम खत्म। ऐसा तो नहीं। हम हाँ हाँ सर हमको तो चाहिए, क्या चाहिए? हमें प्रमोशन चाहिए, हम बड़े लेवल पे जाएंगे जहां पे हमें डिसीजन लेना पड़ेगा कि हम डिसाइड करें कि प्रॉब्लम क्या सॉल्व करनी है और जूनियर कोडर या प्रोग्रामर आके और उसको प्रॉब्लम को सॉल्व करे। पर ये डिसीजन मेकिंग लगाने के लिए या डिसीजन मेकर बनने के लिए आपको नॉलेज क्या चाहिए? आपको ये चाहिए ना कि जो प्रॉब्लम आपको दे रखी है उस प्रॉब्लम को स्क्रैच से कैसे सॉल्व करना है। कोई नया अगर प्रोजेक्ट चाहिए या कोई एक नई वेबसाइट बनानी है, कोई नया छोटा सा वर्टिकल स्टार्ट करना है इन द सेम कंपनी, तो कोई भी नया सॉफ्टवेयर आपको बनाना है स्क्रैच से तो उसको डिजाइन करना पड़ेगा। कोई नया फीचर ही डेवलप करना है एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर में, तो उसका आर्किटेक्चर लेवल पे आपको पता होना चाहिए कि ये कैसे काम करेगा, डेटा कहाँ से कहाँ जाएगा, कैसे इसका स्कीमा बनेगा, स्टोरेज कैसा बनेगा, फ्रंट एंड कैसा बनेगा, बैक एंड पे क्या-क्या फंक्शनैलिटीज होंगी एंड एवरी सिंगल थिंग। तो ये जो सिस्टम का डिजाइन है कि कोई प्रॉब्लम आपके सामने रखी है और इस प्रॉब्लम का पूरा सॉल्यूशन आपने खोल के रख दिया, ये दिमाग में तब जाएगा ना जब आप उस लायक बनोगे। तो आपको बेसिकली कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो कि बहुत पॉपुलर हैं, जैसे कि मेक माई ट्रिप का डिज़ाइन, बुक माई शो का design, Instagram, WhatsApp, tiny URL का डिज़ाइन, वेब क्रॉलर का डिज़ाइन। टाइनी यूआरएल क्या करता है, जो भी आप बड़ा सा यूआरएल देते हैं उसको छोटा कर देता है। तो ये इन सबकी कुछ डिज़ाइंस हैं जो आपको बेसिकली पता होनी चाहिए। वर्किंग आर्किटेक्चर पता होना चाहिए, स्कीमास पते होने, पता होने चाहिए इनके। प्लस आपको डेटा फ्लो डायग्राम पता होना चाहिए कि डेटा यहाँ से यहाँ जाएगा, इस मॉड्यूल से ऐसे जाएगा, फिर स्टोर होगा, फिर सिक्योर होगा, एटसेट्रा। ये सब जो हैं ये डिसीजन मेकर्स जो है इस्तेमाल करते हैं। तो ये सिस्टम डिज़ाइन एक बहुत बड़ी स्किल सेट है जो किसी एक अच्छे प्रोग्रामर में होनी चाहिए, जिससे कि वो जल्दी प्रमोशन पा सके और डिसीजन मेकर की लिस्ट में आ जाए, रादर देन जस्ट फॉलोअर कि हाँ बस बताओ हमें करना क्या है, हम कोड कर देंगे। रादर देन आप आर्किटेक्चर लेवल पे डिसाइड करोगे कि नहीं यार इसको ऐसे ऐसे बनाते हैं, नहीं यार ये वाला जो चीज़ है इसको ऐसे बनाते हैं, इसके एनहांसमेंट में ये काम करते हैं, और ये आर्किटेक्चरल लेवल आपको सिस्टम डिज़ाइन से आ जाएगा। तो आप ये भी सीखिए, क्योंकि अच्छी कंपनीज के इंटरव्यूज़ में एक ऐसा सिस्टम डिज़ाइन का अलग से एक इंटरव्यू होता है। फिर आती है मिसलेनियस स्टफ्स, उसमें क्या आता है, कुछ एप्टीट्यूड, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज एप्टीट्यूड टेस्ट अलग से लेती हैं। फिर आता है पजल्स, बहुत सारे इंटरव्यूज़ में पजल्स पूछे जाते हैं, तो थोड़ी बहुत प्रैक्टिस आपकी पजल्स की भी होनी चाहिए, जो कि बहुत पॉपुलर और कॉमन सी पजल्स हैं। उनमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, हेट की, कलर्स की, and there are many many problems. एक राजा है, उसके पास एक, अ, बहुत सारे you know, prisoners होते हैं, उन प्रिजनर्स को मार के और जहर वगैरह दे के और पता करना है कि किस वाइन की बोतल में जहर है। ऐसे बहुत सारी पजल्स हैं, उन पजल्स का सॉल्यूशन आपको पहले से अगर पता हो तो अच्छा होगा। फिर आता है एचआर इंटरव्यू राउंड। इसमें भी बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं अरे ये तो हो जाएगा, क्या ही है, हमारी स्ट्रेंथ बतानी है, अरे सर हम ताकतवर हैं, हमको कोई काम भी दोगे हम करके दिखा देंगे, हम डेडलाइन कभी मिस नहीं करते, और ऐसे आप कुछ भी कुछ तो भी आंसर कर दोगे। बट फिर भी एचआर राउंड के क्वेश्चंस का आंसर प्रिपेयर करना और सही सटीक आंसर प्रिपेयर करना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से आपकी पर्सनालिटी जो है झलकेगी कि आप रियल में कितना सीरियस हैं अपनी लाइफ को लेके, और जो आप बोल रहे हो आपने किया भी है कि नहीं। मान लो आपने कहा कि सर हम बहुत डेडिकेटेड हैं, तुरंत क्वेश्चन आएगा कि बताओ एक कोई एग्जाम्पल बताओ जहां पे आप बता सकते थे पहले कभी आपने शो किया हो कि आप डेडिकेटेड थे। अब आपको एग्जाम्पल पता नहीं चल रहा है, क्यों? क्योंकि आप डेडिकेटेड हो या नहीं हो आपको खुद को ही नहीं पता था। कभी किसी ने बाहर बोला था कि मेरी स्ट्रेंथ डेडिकेटेड है होने वाली है, आपने भी वही बता दी। आप अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो, जो आपकी स्ट्रेंथ है उसको सोचो, उसका जस्टिफिकेशन सोचो कि कहाँ पे आपने उसको यूज़ किया है, कहाँ आप जस्टिफाई कर सकते हो कि हाँ यार मैं डेडिकेटेड हूँ, देखो मैंने किया है, टेंथ क्लास में मैंने इतना परसेंट बनाया, ट्वेल्थ में इतना परसेंट बनाया, या इस पर्टिकुलर चीज़ में मैंने ये करके दिखाया। तो वो जस्टिफिकेशन आपके पास होना ज़रूरी है, और उसके लिए ऐसे सारे क्वेश्चन के आंसर आपके पास प्रिपेयर्ड, वेल प्रिपेयर्ड होना ज़रूरी है। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके इंटरव्यू का। अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करेंगे तो यहाँ पे आप बाजी मार सकते हैं।
आपका resume क्या-क्या डिटेल वाला होना चाहिए, इसमें फालतू की चीज़ें कोई ना हो, किस तरीके से आप अरेंज करेंगे resume को, बहुत सिस्टमेटिक ऐसा resume बनाएंगे कि जैसे ही कोई आपके resume को खोले, एक नज़र में जो हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं आपके resume के, कि चाहे वो गेट की रैंक है या फिर कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट है, वो तुरंत दिखे, सबसे पहले वो दिखे, ऐसा आपको करना पड़ेगा। और उसके लिए resume ऐसा बनाना पड़ेगा और resume में बहुत सारे एलिमेंट्स ऐड करने पड़ेंगे through your you know portfolio, जब आप यहाँ पे बनाएंगे प्रोजेक्ट्स के थ्रू या फिर डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम के इम्प्लीमेंटेशन के थ्रू। इसके अलावा gestures and postures, how do you you know sit, talk in the interviews, कैसे आप बातें करेंगे, आपके हैंड मूवमेंट्स, आपके हेड मूवमेंट्स, कैसे आप बैठे हुए हैं, कैसे आप खड़े हुए हैं इंटरव्यूज़ में, बहुत मैटर करता है। तो ये इस पे भी थोड़ा सा आपको जो है काम करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें जब आप कर लोगे, अब इन सारी चीज़ों का मैं बीच में शायद टाइम लिखना भूल गया, तो प्रोजेक्ट्स में आपको कम से कम टू टू थ्री मंथ्स का टाइम लगेगा बॉस, क्योंकि आप सीखेंगे फिर इंप्लीमेंट करेंगे, फिर सीखेंगे फिर इंप्लीमेंट करेंगे। अब यहाँ पे मैं ना एक बेसिक लेवल की बात कर रहा हूँ, आप बहुत डीप में जाएंगे तो ये पाँच साल भी करेंगे तो भी कम पड़ेगा। इतने सारे प्रोजेक्ट्स हैं और इतना बड़ा पोर्टफोलियो आप बना सकते हो, पर कम से कम एक दो टाइप के अगर आप प्रोजेक्ट्स बना लेते हैं, एक या दो, दो से तीन महीने में आप कर लेंगे, क्योंकि आप कंडीशन अप्लाइड है कि आप डेटा स्ट्रक्चर और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में थरो हो चुके हैं पहले। फिर आते हैं इंटरव्यू क्वेश्चन। ये कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग बहुत लंबा जाएगा। ये लंबा इसलिए जाएगा क्योंकि आप इसको जितना ज़्यादा करेंगे उतने ज़्यादा क्वेश्चंस आपके जो हैं आते जाएंगे, आते जाएंगे, आते जाएंगे। तो इसको आप टू टू थ्री मंथ्स में एक सर्टन लेवल तक ले जाके फिनिश कराओ कि दो से तीन महीने करेंगे, जितना हो सकेगा इनिशियली कर लेंगे, फिर बाद में टाइम मिलेगा तो और हम इसको एक्सपैंड करते ही रहेंगे, करते ही रहेंगे। कोर्सेस की बात करें तो एक महीने में आप बेसिक बेसिक सारे कोर्सेस को पढ़ लेंगे, पूरा पूरा नहीं पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट है आप एक से दो मंथ में इसको कवर अप करने की कोशिश करेंगे, वन टू टू मंथ्स में इसको फिनिश अप करेंगे। और फिर आता है सिस्टम डिज़ाइन, इसको आप 15 से 20 डेज में सीखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे बस बेसिक डेटा फ्लो और बेसिक स्कीमा डिज़ाइंस जो हैं वो आपको सीखनी होंगी। मिसलिनियस स्टफ टोटल आप 15 से 20 डेज में इन सारी चीज़ों को आसानी से कवर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका पूरा एक साल जो है जाएगा इन सारी चीज़ों को लेके। बट अगर आपने एक साल में ये सारी चीज़ें सीख ली और उसके बाद आप कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग कंटिन्यू करते गए और प्रोजेक्ट कंटिन्यू करते गए, तो फिर आप क्या करेंगे, आपका प्रोजेक्ट और कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग चलता रहेगा, चलता रहेगा और आपका जो पोर्टफोलियो है वो एंडलेस बनता रहेगा, बनता रहेगा और बहुत सारी चीज़ें आपके resume में ऐड होती जाएंगी। पर अगर आपने इतना कर लिया है तो ये गारंटी है कि आपको कहीं ना कहीं अच्छा जो पैकेज है वो मिल ही जाएगा, क्योंकि आप अब इतने स्किलफुल हो चुके हो, हर एक दिशा में, हर एक पर्सपेक्टिव में कि फिर आपको रिजेक्ट कोई ना कर पाएगा, ये फॉर श्योर है। बट मेरा क्वेश्चन एक बहुत बड़ा यहाँ पे ये है कि आपको ऐसा इंटरव्यू कहाँ से देने को मिलेगा, ऐसी अपॉर्चुनिटी कैसे मिलेगी जब आपको ये सब शोकेस करने को मिले। यस, ऑफ कैंपस काफ़ी सारे इंटरव्यू कॉल आ जाते हैं अगर आप कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग में काफ़ी अच्छा करते हैं, दो तीन साल चार साल उसमें लग जा सकते हैं। और इसके अलावा कुछ कॉम्पिटिटिव कोडिंग के कॉम्पिटिशन्स में अगर आपने अच्छा किया तो वहाँ से भी कॉल आ सकते हैं। But again the thing is कि वहाँ कम से कम दो से तीन साल का टाइम आपको स्पेंड करना पड़ेगा। नहीं है इतना टाइम कि हमारे पास कॉल आए, गारंटी भी नहीं है। तो दूसरा अप्रोच जो स्टूडेंट जो फॉलो करते हैं वो है गेट का एग्जाम। बशर्ते मैं ये दोनों चीज़ें इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ऑन कैंपस हमारे पास ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ लेट से अगर कम आते हैं कि हमें थर्टी फोर्टी लाख का पैकेज मिल जाए कॉलेज से, तो फिर आप गेट की एग्जाम लिख के भी और अपॉर्चुनिटीज़ ले सकते हैं। बट ये जितना भी मैंने आपको बताया, ये स्किल सेट जो है आपको होनी ही होनी है, मस्ट है सिचुएशन में है। गेट की प्रिपरेशन में ऑलमोस्ट सारी चीज़ें इंक्लूडेड है, सिर्फ और सिर्फ प्रोजेक्ट और कॉम्पिटिटिव कोडिंग एक्स्ट्रा है। बाकी का आप आसानी से गेट की प्रिपरेशन में कवर अप कर, कर सकते हैं और बहुत आसानी से इन्हें सीख भी सकते हैं। I hope कि आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन के आंसर मिल गए होंगे। अब बिल्कुल भी देर मत करिए, जल्दी से शुरू करिए, बेसिक से स्टार्ट करिए। आप समझ लीजिए टाइम लगेगा बॉस, धीरे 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 करके सारी चीज़ें जाएंगी, एक साथ सब कुछ नहीं लेना है, वन आफ्टर अनदर। पहले आप बेसिक प्रोग्रामिंग सीखेंगे, उसके बाद ही डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम पे जाएंगे, फिर वहाँ आप बेसिक लेवल ख़त्म करने के बाद ही प्रोजेक्ट्स पे जाएंगे। आप अगर सब कुछ एक साथ इकट्ठा चालू कर देंगे कुछ होगा नहीं, ये करूँ ये करूँ ये करूँ, थोड़ी देर ये कर लिया, अरे यार कोडिंग भी तो करनी है, फिर कोडिंग कर ली थोड़ी देर, फिर प्रोजेक्ट भी तो करना है, प्रोजेक्ट कर लिया, फिर प्रोजेक्ट करने को छोड़ के अरे हमें ये भी तो सीखना है, ये भी सीख लिया। और ऐसे करते करते जब आप डिस्ट्रैक्टेड रह जाएंगे तो आप ना तो कुछ एक पर्टिकुलर चीज़ सीख पाएंगे और ना ही आपका टाइम अच्छे से यूटिलाइज हो पाएगा। तो आप शुरू करो एक बेसिक चीज़ से, पहले वो कवर करो, फिर नेक्स्ट पे जंप करो। It will take slowly slowly lot of time, but जब आप उतना इनफ टाइम स्पेंड कर देंगे तो ये गारंटी है कि फिर आपको कोई हिला नहीं सकता भैया। आपको जॉब तो मिलेगी ही मिलेगी और बहुत हाई पेइंग जॉब जो है मिलने वाली है। गुड लक एवरीबॉडी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, क्वेरी है, क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट छोड़ के जाइएगा। We will read it and we will help you out, ताकि आप सब लोगों का करियर बनाने में हम आपको वो मदद पहुंचा पाएँ जो आपको ज़रूरत है। Thank you, happy learning, bye bye.